नमस्कार, JK24 से जुड़ चुके हैं आप और मैं हूं आपके साथ शिल्पा शर्मा। अलग अलग इलाकों में नाके देखने को मिलते हैं, जहां पर अगर कोई भी वायलेशन करते हुए नजर आता है तो उस पर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाती है। फिलहाल जम्मू के Bus stand से हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं, जहां पर एक बड़ा Naka देखने को मिल रहा है और साफ तौर पर जो लोग वायलेशन करते हुए नजर आ रहे हैं उन पर सख्त से सख्त कार्रवाई भी की जा रही है। तस्वीरें आप जम्मू से Bus stand की देख रहे हैं, जहाँ पर इस वक्त जो है एक बड़ा Naka देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं कि पूरी तरीके से जो है यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स चेक किए जा रहे हैं प्रॉपर तरीके से। अगर कोई भी वायलेशन करता है तो उस पर जो है वो सख्त से सख्त कार्रवाई भी की जाती है। देख सकते हैं गाड़ियों को यहाँ पर रोका जा रहा है, लाइसेंस जो है वो चेक किया जा रहा है और अगर कोई भी यानी कि गाड़ी में गाड़ी चलाते वक्त अगर कोई भी मोबाइल पर बात करते हुए पाया जाएगा तो उसे जुर्माना भी किया जाएगा। ये साफ तौर पर निर्देश जो है वो कई बार जारी किए जाते हैं और कई बार जो है ये निर्देश दिए जाते हैं कि जब भी आप वाहन चलाएं तो तब आप हमेशा वाहन पर ही फोकस करें, सड़क पर फोकस करें, ना कि अपने मोबाइल फोन चलाएं। आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि इस समय जो है वो पूरी तरीके से डॉक्यूमेंट को चेक किया जा रहा है, लाइसेंस है कि नहीं है, गाड़ी की फिटनेस क्या कुछ है, प्रॉपर तरीके से चेक किया जा रहा है। और आप साफ तौर पर देख रहे हैं अगर कोई भी वायलेशन करते हुए नजर आता है तो उस पर सख्त से सख्त कार्रवाई भी की जा रही है। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। जम्मू के Bus stand की ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर आप देख सकते हैं कि इस वक्त जो है वो बसों को भी यहाँ पर रोका जा रहा है, जो वाहन यहाँ से गुजर रही है उन वाहन को रोका जा रहा है। तस्वीरें आपके सामने देख सकते हैं कि पूछताछ यहाँ पर की जा रही है, यानी कि ड्राइविंग लाइसेंस है या नहीं है, डॉक्यूमेंट्स की बात करें डॉक्यूमेंट्स है या नहीं है, पूरी तरीके से जो है वो चेक किया जा रहा है। तस्वीरें आप देख सकते हैं, मैटाडोर को यहाँ पर रोका जा रहा है। फिटनेस गाड़ी की है या नहीं है, क्या ड्राइवर ने सीट बेल्ट डाली है या नहीं डाली है, क्या ड्राइवर ने, मैटाडोर के ड्राइवर ने क्या यूनिफॉर्म डाली है या नहीं डाली है, डॉक्यूमेंट्स प्रॉपर है या नहीं है, पूरी तरीके से जो है वो कार्रवाई की जा रही है, पूरी तरीके से चेकिंग की जा रही है। और अब बीते समय में जिस तरीके से लगातार आ, हर एक नाके पर यानी कि हर समय जो है वो आपको जगह जगह पर नाके देखने को मिलते हैं, जहां पर ट्रैफिक police जो है वो सख्त कार्रवाई करते हुए नजर आती है। इस साफ तौर पर तस्वीरें जम्मू के Bus stand की हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर आप देख सकते हैं इस वक्त मैटाडोर को रोका जा रहा है। हर एक वाहन जो यहाँ से गुजर रहा है, हर एक वाहन को रोका जा रहा है और रोक कर ये कार्रवाई की जा रही है। डॉक्यूमेंट्स प्रॉपर है या नहीं है, क्या लाइसेंस प्रॉपर है या नहीं है, पूरा चेकअप किया जा रहा है, क्या गाड़ी का फिटनेस है या नहीं है, क्या गाड़ी पूरी तरीके से फिट है या नहीं है, पूरा चेकिंग यहाँ पर की जा रही है। और बीते समय की बात करें तो बीते समय में जिस तरीके से जम्मू के डोडा जिला में एक दर्दनाक हादसा पेश आया, जिसको लेकर जो है वो तीन सदस्यीय कमेटी भी जो है वो गठित की गई है। इन्वेस्टिगेशन यानी कि इन्वेस्टिगेट किया जा रहा है कि आखिरकार उसके पीछे का कारण क्या कुछ है, किस प्रकार से ये सड़क हादसा जो है वो पेश आया है। फिलहाल आप ये साफ तौर पर तस्वीरें देख सकते हैं, जम्मू के Bus stand की ये तस्वीरें हैं जहां पर इस वक्त जो है एक बड़ा Naka देखने को मिल रहा है। गाड़ियां रोकी जा रही हैं और प्रॉपर तरीके से चेकिंग की जा रही है। क्या जो मैटाडोर के ड्राइवर हैं, कंडक्टर हैं, क्या उन्होंने यूनिफॉर्म डाली है या नहीं है, क्या प्रॉपर तरीके से उनके पास डॉक्यूमेंट है या नहीं है। देख सकते हैं आपकी गाड़ियों को यहाँ पर रोका जा रहा है, डिक्की चेक की जा रही है, रोक कर जो है वो प्रॉपर तरीके से जो है वो चेकिंग की जा रही है। जम्मू के Bus stand से हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं। साफ तौर पर तस्वीरें आप देख सकते हैं कि एक बड़ा Naka इस वक्त जो है वो जम्मू के Bus stand में देखने को मिल रहा है। तस्वीरें आपके सामने हैं, आप देख सकते हैं ऑटो ई रिक्शा को यहाँ पर जो है वो रोका गया है। और अगर किसी व्यक्ति का जो है,
लाइसेंस हमारे पास, बोला जाओ लाइसेंस है जाओ।
क्या बोला,
अब उनका नहीं है, उनकी गाड़ी सीज हो गई है।
डॉक्यूमेंट है आपके पास,
हमारे पास पूरे ओके है मैम। हाँ, हम कागज दिखा दिया, सब चीज़ दिखा दिया, जिसके पास नहीं है उसका तो करवाई हो गया होगा।
देख सकते हैं ई रिक्शा को यहाँ पर रोक कर जो है प्रॉपर तरीके से चेक किया जा रहा है, क्या उनके पास लाइसेंस है या नहीं है, डॉक्यूमेंट है या नहीं है। प्रॉपर तरीके से यहाँ पर जो है वो चेकिंग की जा रही है। डॉक्यूमेंट को यहाँ पर चेक किया जा रहा है। मैं तस्वीर आपको दिखाना चाहूंगी, देख सकते हैं यहाँ पर डॉक्यूमेंट को जो है वो प्रॉपर तरीके से चेक किया जा रहा है, लाइसेंस देखी जा रही है। तस्वीरें आप देख सकते हैं। सर, प्रॉपर लाइसेंस है, डॉक्यूमेंट है आपके पास,
मेरे पास मैम लर्निंग बना हुआ है फिलहाल, वो आ जाएगा, मेरा लाइसेंस भी आ जाएगा।
लर्निंग है आपके पास? देख सकते हैं कि प्रॉपर तरीके से अगर किसी के पास भी कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं पाया जाता है, लाइसेंस नहीं पाया जाता है, कि कोई भी वायलेशन करते हुए अगर नजर आता है तो उस पर जो है वो सख्त से सख्त कार्रवाई की जाती है। और आप ये साफ तौर पर तस्वीरें देख सकते हैं कि इस वक्त जो है जम्मू के Bus stand में एक बड़ा Naka देखने को मिल रहा है। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन पर राय भी जरूर रखेगा। अलग अलग इलाकों में जो है वो इस वक्त अलग अलग इलाकों में जो है वो नाके देखने को मिलते हैं। ट्रैफिक police के द्वारा Naka लगाया जाता है और ये Naka आप लोगों के लिए ही होता है ताकि आप लोग जब भी घर से निकले सुरक्षित अपने घर तक पहुंचे। अगर कोई भी व्यक्ति जो है वो हेलमेट नहीं डालता है और अगर बीच सड़क पर जो है वो सड़क हादसा हो जाता है तो जिस तरीके से यानी कि जो नाके लगाए जाते हैं वो आपकी सुरक्षा के लिए लगाए जाते हैं कि आप हमेशा घर से निकल रहे हैं और घर तक जो है वो सुरक्षित पहुंचे। इसको लेकर क्या कुछ संदेश है वो भी आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे कि ट्रैफिक police का क्या कुछ कार्य होता है। जैसे कि आप सब जानते हैं कि ट्रैफिक police नाके लगाती हैं और अगर यानी कि कोई भी वायलेशन करता है तो कोई भी वायलेशन करते हुए नजर आता है तो उस पर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाती है। और आप साफ तौर पर जम्मू के Bus stand से ये तस्वीरें देख रहे हैं जहाँ पर इस वक्त जो है एक बड़ा Naka जो है वो देखने को मिल रहा है और साफ तौर पर जो लोग वायलेशन करते हुए नजर आ रहे हैं उनके चालान यहां पर काटे जा रहे हैं। तस्वीर आप देख सकते हैं, मैटाडोर को जो है वो इस वक्त रोका गया है और प्रॉपर तरीके से जो है वो चेकिंग की जा रही है।
साफ तौर पर तस्वीरें आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ट्रैफिक police जो है वो अपना काम करते हुए नजर आ रही है। फराह निषाद डी वाई एस पी हमारे साथ मौजूद है, इनसे बातचीत करेंगे, क्या कुछ संदेश ये देना चाहते हैं इनसे बातचीत करेंगे। लेकिन सबसे पहले आप तस्वीर देखिए कि यहाँ पर गाड़ी को जो है वो रोका जा रहा है और प्रॉपर तरीके से जो है वो चेकिंग की जा रही है। फराह निषाद डी वाई एस पी हमारे साथ मौजूद है। मैम, क्या कुछ संदेश देना चाहेंगे उन लोगों के लिए जो घर से निकलते हैं? आप सबका ये फर्ज होता है कि अगर कोई भी घर से निकल रहा है तो वो सुरक्षित अपने घर तक पहुंचे, तो संदेश क्या देना चाहेंगे उन लोगों को जो वायलेशन करते हुए नजर आते हैं?
देखिए मैडम, <clears throat> दो बातें। पहले तो मैं बताना चाहूँगी जो आज की ड्राइव है, हमारी आज की ड्राइव है अगेंस्ट विजिबल वायलेशन, जिसमें आपका हेलमेट आता है, सीट बेल्ट आता है और मोबाइल फ़ोन आता है। इसमें आपका देखिए आप बच्चे भी जो ड्राइव कर रहे हैं, माइनर ड्राइविंग आता है। तो आज का जो हमारा स्पेशल ड्राइव है वो इसके लिए है। दूसरा, लोगों के लिए मेरा ये मैसेज है कि काइंडली आप इन बातों का ध्यान रखें, जब आप गाड़ी चला रहे हैं तो सीट बेल्ट लगाएं, फ़ोन का इस्तेमाल ना करें या फिर हेलमेट लगाएं। और एक इम्पॉर्टेंट बात जो मैं बोलना चाहूँगी, अगर आजकल आप नोटिस कर रहे हैं ओवरलोडेड गाड़ियाँ बहुत देखने को मिलती हैं, तो लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आप देख रहे हैं गाड़ी में सीट नहीं है तो आप उस गाड़ी में जाना उसको अवॉइड करें, वो आपकी अपनी सेफ्टी के लिए।
देखिए, लगातार आपकी तरफ से, ट्रैफिक police की तरफ से हिदायत दी जाती है कि जब भी घर से निकलते हैं हेलमेट डालिए, अगर फोर व्हीलर है तो सीट बेल्ट, लेकिन कहीं ना कहीं लोग जो है वो लापरवाही करते हुए नजर आते हैं।
जी मैडम, लापरवाही करते हुए तो नज़र आते हैं, तो ऑब्वियसली हम लोग उसी अकॉर्डिंगली जो वायलेटर्स हैं चालान भी करते हैं, सो that in future ऐसा ना हो। But at the same time यही रिक्वेस्ट है मेरी कि अवॉइड करें करना, या आपकी अपनी सेफ्टी के लिए, अपनी सिक्योरिटी के लिए। अगर आप घर से बाहर जा रहे हैं तो ट्रैफिक रूल्स फॉलो करें और जो सेफ्टी के लिए अपना जैसे हेलमेट है, सीट बेल्ट है, ये सब मेजर्स जो हैं वो लें।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। तस्वीरें हम आपको दिखाना चाहेंगे, देख सकते हैं कि गाड़ी को जो है वो रोका गया है और पूरी तरीके से जो है वो चेकिंग की जा रही है। इस बाइक को यहाँ पर रोका गया है, आप देख सकते हैं प्रॉपर तरीके से जो है वो चेकिंग की जा रही है और प्रॉपर तरीके से ये यानी कि किसी के पास अगर डॉक्यूमेंट्स नहीं है, लाइसेंस नहीं है तो पूरी कार्रवाई की जा रही है, उनके चालान काटे जा रहे हैं। तस्वीर आप देख सकते हैं, बाइक को फिलहाल जो है वो रोक दिया गया है और देख सकते हैं आप। क्या हुआ, आपके पास हेलमेट नहीं थी?
हेलमेट है हमारे पास, हेलमेट नहीं थी।
तो अभी चलान कर दिया।
आपके पास आप पीछे बैठे थे?
हाँ जी, हाँ जी।
हेलमेट नहीं थी, हेलमेट क्यों नहीं डाले?
मैडम हॉस्पिटल में गए थे, जस्ट अभी उधर से निकले, घर ही जा रहे थे तो इन्होंने पकड़ लिया, तब क्या करें।
घर कहाँ पर है?
इधर ही है, रिहाड़ी में।
रिहाड़ी में।
हाँ जी,
रिहाड़ी से हॉस्पिटल, कौन से हॉस्पिटल?
इधर गए थे हम, चेकअप करवाने गए थे भाई का। <laughs>
पर हेलमेट डालना जरूरी है?
नहीं, जरूरी तो है, अभी भूल गए हैं तो क्या करें।
कभी भी कुछ भी हो सकता है।
और मैडम डेली डालते हैं, अभी भूल गए हैं, घर ही जा रहे थे, डालने ही जा रहे थे। हमें पता है सिटी में जा रहे हैं हम, पता तो है ही हमें। अभी सर बैठ
देखिए हेलमेट ना डालने के कारण जो है वो इनका चालान काटा गया है। सर लाइसेंस डॉक्यूमेंट सब है इनके पास?
सब है।
देखिए लाइसेंस डॉक्यूमेंट प्रॉपर तरीके से है, लेकिन हेलमेट नहीं डाला गया है और आप देख सकते हैं कि हेलमेट ना डालने के कारण जो है वो चालान काटा गया है। इनका कहना है कि वो घर से यानी कि कुछ ही दूरी पर जो है वो हॉस्पिटल जा रहे थे, हॉस्पिटल से अब ये घर जा रहे हैं, लेकिन इन्होंने हेलमेट नहीं डाली है, जिसके चलते इनका चालान काटा गया। तस्वीरें आपके सामने आप देख सकते हैं कि एक बड़ा Naka जो है वो इस वक्त देखने को मिल रहा है और लगातार उन लोगों पर जो है वो शिकंजा कसा जा रहा है जो लोग बिना डॉक्यूमेंट के, बिना लाइसेंस के या फिर वायलेशन करते हैं, हेलमेट नहीं डालते हैं या फिर सीट बेल्ट नहीं पहनते हैं, तो उनका जो है वो प्रॉपर तरीके से यहाँ पर जो है चालान काटा जा रहा है।
police की गाड़ी है, गवर्नमेंट गाड़ी नहीं है ये, तो फिर क्यों लिखा आपने ये? उठाओ इसको, चलो उठाओ, निकालो।
आप देख सकते हैं कि ये प्राइवेट गाड़ी है और इस प्राइवेट गाड़ी पर जो है वो police लिखा हुआ है। साफ तौर पर तस्वीरें आप देख सकते हैं कि प्राइवेट गाड़ी पर, Private vechicle पर जो है वो police लिखा हुआ है। Private vechicle पे आपने police क्यों लिखा हुआ है?
पूछो पूछो इससे।
सर Private vechicle पे police क्यों लिखा है?
प्राइवेट गाड़ी है तो police का
किसकी गाड़ी है ये? गाड़ी किसकी है? गाड़ी किसकी है ये सर?
अभी मैं मैं नहीं ले रखा अभी।
गाड़ी किसकी है? चालान से बचने के लिए आपने ये police लिखा है क्या?
नहीं नहीं, पहले से।
गाड़ी किसकी है? आपकी गाड़ी है? Private vechicle पे आखिरकार police क्यों? आप देख सकते हैं कि Private vechicle पर जो है वो police लिखा हुआ। अगर आप भी ऐसी गलती करते हैं तो सतर्क हो जाए, सावधान हो जाए, क्योंकि अब आप जो है इनकी नजरों से, ट्रैफिक police की नजरों से नहीं बच सकते। देखिए युवक से बातचीत करने की भी हमने कोशिश की, लेकिन उनका कोई भी जवाब जो है वो सामने नहीं आया, उन्होंने कोई भी बातचीत नहीं की। ये Private vechicle है, मैं नंबर आपको बताना चाहूंगी, नंबर आप देख सकते हैं J K zero four C one three six nine. ये Private vechicle है और इस Private vechicle पे जो है वो police लिखा गया था। और जब इसे पूछताछ की गई कि क्या ये Private vechicle है या फिर गवर्नमेंट व्हीकल है, तो इनका कहना है कि ये जो है वो Private vechicle है, लेकिन इस Private vechicle पे जो है यानी कि सरकारी ये गाड़ी नहीं है, सरकारी ये वाहन नहीं है, और इस वाहन पे जो है वो आपको बता दें कि police लिखा हुआ। अगर आप भी ऐसी गलती करते हैं तो सतर्क हो जाएं, क्योंकि आप पर भी कार्रवाई हो सकती है। देख सकते हैं एक और बाइक को यहाँ पर पकड़ा गया है, हेलमेट ना डालने के कारण जो है इस बाइक को पकड़ा गया है। आप साफ तौर पर ये गाड़ी देख सकते हैं, ये वो गाड़ी है जिस गाड़ी पर जो है वो प्राइवेट यानी कि Private vechicle है, लेकिन फिर भी इस गाड़ी पर जो है वो police लिखा गया है। और इस युवक से बातचीत करने की हमने कोशिश भी की, लेकिन कोई भी जवाब इनकी तरफ से नहीं दिया गया। सर, Private vechicle पे आखिरकार आपने क्यों लिखा है police, क्यों लिखा है? चालान से बचने के लिए?
नहीं नहीं, ऐसे ही थे।
किससे बचने के लिए? क्या नाम है आपका? कहाँ रहते हैं आप?
जाकिर हुसैन।
कहाँ रहते हैं आप?
मैं इधर ही हूँ।
police क्यों लिखा है आपने व्हीकल पे?
लारा चाकू ला रहा है। चाकू ला।
police क्यों लिखा है व्हीकल पे? देखिए, इस Private vechicle पे जो है वो police लिखा गया है। मैं नंबर फिर से दोहराना चाहूंगी, J K zero four C one three six nine, ये Private vechicle है और इस पर police लिखा गया है। तो अगर आप भी ऐसी गलती करते हैं तो सतर्क हो जाए, सावधान हो जाए, क्योंकि आप ट्रैफिक police की नजरों से आप नहीं बच सकते। एक और गाड़ी यहाँ पर रोकी गई है, सीट बेल्ट नहीं डालने के कारण गाड़ी को रोक दिया गया है और अब गाड़ी का चालान काटा जाएगा। सीट बेल्ट नहीं डाली सर आपने?
अभी उतारी मैंने गाड़ी यहाँ ठीक करा के आया, अभी रिपेयर करा के हम यहाँ से मुड़े अभी यहाँ से, अभी एक मिनट हुआ सिर्फ।
एक मिनट में कोई बड़ा हादसा भी हो सकता है अगर आपकी ड्राइविंग।
ओ सर, मैं गाड़ी ठीक करा के आया हूँ यहाँ से, मेरी गाड़ी खराब थी, मैं ठीक करा के आया था। मैं बैठ
क्या लगता है सर, क्या लगता है आप चालान काटेंगे आपका?
क्या करें, काटेंगे अब क्या कर सकते हैं, नहीं काटना नहीं चाहिए, बस छोड़ दें तो अच्छी बात है। क्योंकि मैं मैं हमेशा चलाता हूँ, वैसे मेरी सत्तर साल उम्र है, मुझे मुझे पता है कि गाड़ी कैसे चलानी है, पर मुझे एक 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 मिनट गाड़ी ठीक करा के लाया से, देखो गाड़ी भी दो के लाए अभी।
डॉक्यूमेंट लाइसेंस सब है आपके पास?
सब कुछ होगा वो तो।
डॉक्यूमेंट लाइसेंस सब कुछ है आपके पास?
हाँ हाँ, क्यों नहीं है।
सर क्या आप इनका चालान काटेंगे? देखिए, इनका कहना है कि ये एक मिनट की यानी कि यहीं पर थे और गाड़ी को लेकर आ रहे थे और सीट बेल्ट नहीं डाली और इन बुजुर्ग का अब जो है वो चालान काटा जाएगा। सबसे पहले डॉक्यूमेंट यहाँ पर जो है वो चेक किए जाएंगे। देखिए, अगर आप कहीं भी जाते हैं, एक मिनट की दूरी है, दो मिनट की दूरी है या फिर पांच मिनट की दूरी है, तो जो प्रिकॉशंस दिए होते हैं यानी कि जो आ, आपको बताया जाता है कि आपको हेलमेट डालनी है, सीट बेल्ट डालनी है, तो वो ज़रूर डालें, क्योंकि अगर आप भी ऐसी गलती करते हैं तो आपका भी चालान जो है वो कट सकता है। देखिए, ये बुजुर्ग है और ये बुजुर्ग गाड़ी लेकर जो है वो जा रहे थे, लेकिन अब इनका जो है वो चालान काटा जाएगा। तस्वीरें आपके सामने है, जम्मू के bus stand की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर एक और गाड़ी को रोक दिया गया है और डॉक्यूमेंट लाइसेंस जो है इस गाड़ी से चेक किए जाएंगे। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन पर राय भी जरूर रखिएगा। और आप जब भी आ, निकलते हैं, घर से निकलते हैं, तो क्या आप भी ऐसा करते हैं या फिर आप प्रॉपर तरीके से जो है हेलमेट सीट बेल्ट डालते हैं, ये जरूर बताइएगा।
तस्वीरें आप देख सकते हैं, इन बाइक को यहाँ पर रोका गया है और इनका चालान जो है वो इस वक्त काटा जा रहा है। इन्होंने जो है वो हेलमेट नहीं डाली है, जिसके चलते इनका चालान काटा गया है। और डी वाई एस पी का क्या कुछ कहना है, एक संदेश दिया गया है। और जिस तरीके से ट्रैफिक police हर जगह हर इलाके में जो है वो Naka लगाते हुए नजर आती है, आप सबके लिए Naka लगाया जाता है ताकि आप जब घर से निकलते हैं तो सुरक्षित घर से अपने घर तक जो है वो पहुंचे, इसीलिए ये Naka लगाया जाता है ताकि आप वायलेशन ना करें, हेलमेट डालें, साथ ही साथ अगर आप फोर व्हीलर में निकलते हैं तो सीट बेल्ट डालें, यानी कि प्रॉपर तरीके से ट्रैफिक police जो है वो अपना काम करते हुए नजर आ रही है। अगर कोई भी व्यक्ति वायलेशन वायलेट करता हुआ नजर आता है तो उस पर सख्त से सख्त कार्रवाई भी की जाती है। और फिलहाल उन लोगों का इस वक्त उन लोगों को भी शिकंजा कसा जा रहा है जो लोग जो है वो वायलेशन करते हुए पाए गए हैं, उन लोगों को उन लोगों का जो है वो चालान काटा जा रहा है। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन पर राय भी जरूर रखिएगा। कैमरा पर्सन शमी थापा के साथ शिल्पा शर्मा, जम्मू।